हेलो गाइज नमस्कार क्रिकट भी शचीन बोरा में फिसे एक बार आपका स्वागत है गाइज सेम बॉल में दो अलग-अलग किसम की सोटे मारके आपने रन निकालने हैं क्योंकि सिच्वेशन कभी-कभी ऐसी आती जैसे इंडिया और पाकिस्तान के खिलाब जो मैच हुआ था वर्ल्ड कप में वहाँ पर कैसी सिच्वेशन आया थी जब विराड कोली और हार्दिक पांडिया बैटिंग कर रहे थे स्पिनर बॉलिंग के लिए आया वहाँ पर क्या था एक तो विकेट बचाना जरूरी हो गया था दूसरे रन भी निकालने जरूरी हो गया थे अब वहाँ पर क्या था विकेट बचाना है तो आपने हवाई शोट नहीं माननी पड़ेगी और अगर आप ग्राउंडेड स्पिनर आ रहे है प्रंट फुट में गया इस तरह से अल्बो अप करके मारते है अल्बो अप करके जब आपकी बॉल नहीं रहती है उसमें तो रन निकल भी जाते चौके लग जाते आपके चक्के मारने है नहीं क्योंकि बाई-चांस मिस्स टाइमिंग हो गया तो आपका क तो वहां पर क्या होता है आपने क्या होता है ग्राउंड इट शौर्ट थोड़ा तेज मारना पड़ता है अब तो सेम बॉल है जासे माना मेरी यहां पर फुल लंथ में बॉल आरी मैंने अगर नॉर्मल अगर क्रिकेट खेल ला हो मैं स्टार्टिंग में तो कभी भी क्या ह आदमी करके कभी नहीं मारता है इसतरह से इस तरह से खेलते हैं या ऑफ मा ऐती है इसे निकालते है या तो या षाजला आजी इसे अड tangent बाघ टृम्हा अब टिए निقालने जरू रहे हैं और बिकेट भी बाचाना है तो वहां पे क्या होता है वहां पर बैट आपको कहां चला जाता है, मारते वे अब चला जाता है, क्योंकि आपने फोर्स जनरेट करना होता है, तो इसलिए इसकी प्रैक्टिश कैसे करेंगे, और कभी-कभी ऐसी जब हमारे पर ऐसी सिच्वेशन आते हैं, तो हमारे पार दोनु शॉट होनी जरूरी हो तो आपने फोर्स अगर नहीं लगाओगे नॉर्मली मारोगे तो आपकी बॉंडरी तक नहीं पोँचेगी बॉल इसलिए ओप महो हो स्ट्रेट महो हो मिड्विगेट की तरब हो या लेग साइड महो फिलिक्स ओट हो तो थोड़ा सा आपने हर तरब आपने फोर्स जेनरेट क आपने प्रेक्टिश करनी दोनु टाप की प्रेक्टिश करनी है सुच्वेशन आपकी दोनु ही आपकी कभी भी आ सकती इसलिए हमेशा स्टार्टिंग से अंडराम जब आप छोटे बच्चे हैं तब ही कि मैं बात बता रहूं क्योंकि यहीं से आपने आगे चलके यह करते हैं थोड़ा सा पंच करते हैं एक रन मिलता है लेकिन उसी तरह से आपने बैखुट में रन निकालना है बॉल स्टेट मारी इस डारेक्शन मारी कमर के निचे से आरी तो नर्मल नमत आप पंच मारें पंच में जरूरी नहीं कि आपका चोका जागा क्योंकि फोर्स होत ईसी को आपने इसमें कुट मारना होता है आप जाते ऐसे जाते हैं फिर हल्का सा पीछे अट के थे षथे सब्हें वा निकालते जा बैड़ा लैग मार से ड़ी उसी तरह से अट मार के नहीं ज़ी दबाते तो इस से चीज की प्रैक्टिश करेंगे सोप जाने जरी जरु से अगर आप पुल मारते हैं, उपर से नीचे की तरह बाएगा बैठ। स्फवर्टम उपूणिय है, अगर यही चीज आप में पुछा दिया, तो उपर चला जायागा। जैसे situation ठीक हो जाती है, हार्दिक पांडे ने भी देखा होगा आपने, फिर उसके बाद stroke खोलना शुरू कर दिया था, जब थोड़ा सा एक चोके लग जाते हैं, confidence बढ़ने लग जाता है, रन की requirement और ज्यादा बढ़ने लग जाते हैं, फिर आपने क्या करना है, जिसको आप ड्राइम मार रहते हैं, सेम बॉल को, हिट मारना है, तो हिट मारने की प्रेक्टिश आपने करनी है, और ग्राउंडे शोड मारने की आपने प्रेक्टिश करनी है, छोटे लेबल में आप हिट ना भी मारो चलेगा, बट कभी-कभी छोटे लेबल में भी ऐसी situation आती है, आप आपने दिरे दिरे छक्का मारना भी शीकना पड़ेगा इसलिए यह चीज आपने करनी जरूरी है नेट प्रैक्टिश में वहले स्टार्टिंग में मैच में अपलाई ना करो इसको बट ऐसी सिच्वेशन कभी-कभी आपके पास आएगी कि आपने वह जब आपने तीन बॉल म पंदर बीस पच्ची सेनल बनाने है चोके से तो काम नहीं चलेगा आपने रिस्क लेना पड़ेगा शॉट मारनी पड़ेगी तो इसलिए बीच बीच में आपने सभी तरह की शॉट मारनी की प्रैक्टिश भी करनी है बॉल को अंडराम से अंडराम जब हो जाता है दिरे ध पहले 5 मिटर से फिर 10 मिटर से ऐसे पीछे पीछे जाते जाते फिर आपने फुल बॉलिंग दे के इस तरह की प्रैक्टिश करनी है ताकि आपकी हिटिंग भी अच्छी हो ग्राउंडे शॉट भी अच्छे लगे अब गाईज आपने इस वीडियो को गौर से देखिए इसी त है उसके बाद जब इसकी आपकी हैबिट हो जाती है उसके बाद धीरे दरे फोर्शिंग सौर्ट शीखना जरूरी है क्योंकि बीना उसके आपके रणने निकलेंगे कहीं भी आपने बड़े लेबल में देखा होगा वह आपने कर रहे हैं पड़ेगा इस तरह से देखिए बैट कहां जा रहा है उसके बाद बैट जा रहा उपर को यह आपकी फिलिक सोट आ सकती है स्वीप सोट आ सकती है रिबर स्वीप आ सकती सबीट को आपने सीखना पड़ेगा इस तरह से लेकिन स्टार्ट जब आप करते हैं हमेशा ही एक ही चीज बोलता हूं जैसे मैंने व आउट करके भी कर रहा है जैसे जैसे बॉल आती बॉल के अकोर्डिंग आपने मारना पड़ेगा यह इसका आइडिया आपको धीरे धीरे आएगा एक दम से नहीं आएगा बहुत जाता जब आप गेम खेलते जाएंगे खेलते जाएंगे आपका गेम इंप्रूब होता जा बट आपने सीखना ही पड़ेगा क्योंकि जब आप छोटे लेबल में खेल रहे हैं और स्टार्टिंग में आपको बेसिक चीज़ें शिखाए जा रहे तो धीरे दरे आपने एडवांस में जाना पड़ेगा क्योंकि जब एक चीज़ सीख दिया और उसी पर आप चलते रह हैंगे और उतना आइडिया आ नहीं पाएगा आपको तो इसलिए देखिए हर सोट खेल रहा है और शिखा रहा हूं इसी चीज़ को ग्राउंड में अपलाई कराता हूं यहां पे नेट पे शिखाता हूं अंडराम शिखाता हूं फिर ओबराम शिखाता हूं उसके बाद इ एकदम से इस तरह की सभी सोट आपसे नहीं हो पाएंगे आपको लगेगा कि या यह तो थोड़ा सा मुश्की लग रहा है नेट मा अलग होता है यहां पे कुछ अलग लग लग रहा है तो वह कोई प्रॉब्लम नहीं आपने इसी तरह प्रैक्टिस करते जाना धीरे दरे व शीखते जाएंगे तो गैज उमीद करता हूं कि वीडियो आपको पसन आया और पसन आया तो लाइक जरूर करना चैनल में नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना थैंक्यू धन्यबार